हाई दोस्तों आप लोग कैसे हैं मैं तुवासा करता हूँ कि आप लोग साइज होंगे फिट होंगे मस्त होंगे और जहां भी होंगे अपने त्यारी में लगे होंगे तो मैंने इससे पहले बताया था कि आप लोग का जो बिहार पुलिस डायल 112 के जो 78-808 पदों की जो सिव जीला से तो वह जीला से सूची आ चुकी है 78-808 सुविक्रित पद की सूची जिसमें किस पद के लिए कितना सीट है वह हम आप लोग को बता रहे हैं और आप लोग त्यार रहिएगा इस पद को हासिल करने के लिए जो जिस लाइक है जो सौब इंस्पेक्टर का भी पद है ASI का भी पद है Constable का पद है Driver का पद है जिस विभाग में आपको जाना है जितना आपका qualification है वैसे आप चूच कर सकते हैं और अपने त्यारी में लग जाएए क्यूंकि मैंने बोला था कि अप्रेल में ये बहाली आएगी तो अप्रेल में ही आएगी बहाली अप्रेल से मैं नहीं होगी तो मैं बता दूँ इसमें इंस्पेक्टर का जो पद है 169 पद खाली पड़े हुए हैं और जो सब इंस्पेक्टर का पद है 887 पद खाली पड़े हुए हैं जो 594 पद खाली पड़े हुए हैं और कॉंस्टेबल जो सबसे बड़ी संख्या में यहीं वेकेंसी आती है जो कॉंस्टेबल सिपाही बोला जाता है तो कॉंस्टेबल का पद आपका 5,856 पद खाली पड़े हुए हैं तो मैं आसा करता हूँ कि आप लोग त्यारी कर रहे होंगे और यह जो वेकेंसी है तीन चक्रों यानि तीन बार में यह वेकेंसी को पूरा करेगी तो आप लोग तैयार रहा है अपने अपने पद के लिए अपने अपने त्यारी में लग जाईए पढ़ाई पर पूरा फोकस किदिए पढ़ाई के साथ साथ फिजकल पर भी फोकस किए रही बात मेरिट की तो अभी कोई कॉनफर्म नहीं हुआ है कि मेरिट फिजकल पर बनेगी या रिटेंट पर जैसे मैं आपको बता दूँगा सर्फ कि यह बोल दूँ कि अभी कॉनफर्म नहीं हुआ है तो आप लोग return qualifier और physical base को बना के merit वाला base त्यारी किजिए क्यूंकि अभी तो confirm नहीं है तो आप लोग confirm मानिये कि आपका जो merit है अभी physical base पे ही बनेगी क्यूंकि अभी कोई confirm नहीं है जब confirm हो जाएगा तो हम आपको बता देंगे तो आप लोग अपने त्यारी में लग जाईए क्योंकि कॉंस्टेबल का पद बहुत जल्द आ रही है मैं बोला था अप्रेल में आएगी तो अप्रेल में हर हाल में ये वेकेंजी आएगी इसलिए आप लोग लगे रहे हैं त्यारी करते रहे हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब कर लिए और मैं जो वीडियो बनाओं वो वीडियो आपको समय से मिलेगी 110% सही मिलेगी इसलिए आप लोग त्यारी करते रहे हैं जय हिन जय भारत